नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला free telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। study for civil services का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five three zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या WhatsApp कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civils है। सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए और स्कोर अपना तुरंत कमेंट करके बताइए।
दोस्तों, बिहार पीसीएस के प्रीलिम्स एग्जामिनेशन के लिए जो कि काफ़ी नज़दीक आ गया है, हमारी मॉक टेस्ट की श्रृंखला यहाँ से शुरुआत होती है उसकी, सेक्शनल मॉक टेस्ट आप देख रहे हैं और इसमें हम 100 एमसीक्यूज़ पर चर्चा करेंगे। ये current affairs के क्वेश्चन है, तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर आप बिहार पीसीएस की कम समय में समग्र तैयारी करने के इच्छुक हैं तो आप हमारा क्रैश कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें कि आपको संपूर्ण और आवश्यकता भर स्टडी मटेरियल दिया जाएगा और पूरा गाइडेंस दिया जाएगा, जिससे कि आप बेहतर महसूस कर पाएंगे और अपने चयन को सुनिश्चित कर पाएंगे। तो आप चाहें तो उससे जुड़ सकते हैं। शुरू करते हैं। यहाँ देखिए पहला क्वेश्चन, और हाँ ये जो टेस्ट सीरीज़ है ये बाइलिंगुअल फॉर्मेट में है, तो आप दोनों ही माध्यम के अभ्यर्थी यहाँ से अपनी सुविधा अनुसार देख सकते हैं। पहला प्रश्न पूछा गया कि निम्नलिखित में से किस राज्य ने 2021 में सबसे अधिक बाघों की मृत्यु दर्ज की है? तो केरल, बिहार, उत्तराखंड और मध्य प्रदेश ये विकल्प है और ई वाला ऑप्शन यथावत है, जैसा कि हर बार bpsc के प्रीलिम्स में रहता है। तो बताएं इसमें से कौन सा होगा? ये मध्य प्रदेश राज्य है जहां पर 2021 में सबसे ज़्यादा बाघों की मृत्यु दर्ज की गई और बाघों की सबसे ज़्यादा आबादी भी यहीं पर है। इसे टाइगर स्टेट कहा जाता है, तो ये चिंता का विषय है। जनवरी 2022 में किस देश ने, यहाँ देखिए आप, किस देश ने यूएनएससी आतंकवाद विरोधी समिति की अध्यक्षता की थी? यहाँ देशों के नाम दिए हैं, रशिया है, चाइना है, इंडिया है और जर्मनी है। आप बताइए। देखिए ये इंडिया है, अपना देश है, जिसने कि आतंकवाद विरोधी समिति की अध्यक्षता की थी। इसके बाद थर्ड क्वेश्चन को देखते हैं। केंद्र सरकार की उज्ज्वला और प्रदेश सरकार की गृहिणी सुविधा योजना के तहत कौन सा राज्य देश का पहला एलपीजी युक्त धुआं मुक्त राज्य बन गया है? तो इसमें राज्यों के नाम आप देखें, एलपीजी जिस घर में रहेगी तो वहाँ धुआं नहीं, मतलब लकड़ी के ईंधन का इस्तेमाल नहीं किया जाएगा आमतौर पर खाना पकाने के लिए, तो इसलिए धुआं मुक्त यहाँ लिखा हुआ है। तो ये स्लोगन जैसा है, किस राज्य पर फिट बैठता है आप देखकर बताएं। मेघालय, हिमाचल, असम, मणिपुर, इसमें से कौन सा होगा? तो करेक्ट आंसर इसका कौन सा होगा? हिमाचल प्रदेश हो जाएगा। बी वाला ऑप्शन हम टिक करते हैं। इसके बाद फोर्थ क्वेश्चन को देखिए। इसमें कहा गया कि निम्नलिखित में से वर्ष 2021 के सर्वश्रेष्ठ फीफा पुरुष खिलाड़ी का पुरस्कार किसने जीता है? अब यहाँ जो नाम दिए हैं उससे आप कंफ्यूज हो सकते हैं, इसीलिए ई वाला विकल्प भी मौजूद होता है। इसमें जो नाम दिए हैं आप देखें, एडवर्ड मेंडी का नाम दिया है, थॉमस टुचेल का नाम दिया है, क्रिस्टियानो रोनाल्डो का नाम दिया है और लियोनस मेसी का नाम दिया है। सारे जाने पहचाने नाम हैं और इसमें से आप आंसर क्यों, कौन सा चुनेंगे?
तो ई वाला चुनना विवशता है क्योंकि आप जानते हैं कि सबसे श्रेष्ठ फीफा पुरुष खिलाड़ी का जो अवार्ड है वो रॉबर्ट रॉबर्ट लेवेंडोस्की को मिला है, ठीक है। और सर्वश्रेष्ठ फीफा पुरुष गोलकीपर का जो अवार्ड है वो एडवर्ड मेंडी को दिया गया है। थॉमस टुचेल ने क्या जीता है? ये पुरुष कोच का खिताब जीते हैं, जर्मनी के हैं। इसके साथ साथ आप देखें कि उत्कृष्ट कैरियर उपलब्धि के लिए फीफा विशेष पुरस्कार जो है वो क्रिस्टीन सिंक्लेयर महिला जो है इन्हें दिया गया है और क्रिस्टियानो रोनाल्डो जो है ये पुरुष वर्ग में इस खिताब को जीते हैं। तो इस हिसाब से अगर देखा जाए तो इसका जो ई वाला ऑप्शन है वो परफेक्ट होता है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या पाँच को देखिए। ये बिहार से संबंधित current affairs है। कहा गया कि निम्नलिखित में से किसको बिहार कोटे से सामाजिक कार्य के लिए पद्मश्री पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। अब यहाँ पर शैबाल गुप्ता जी का नाम है, इसके साथ साथ आचार्य चंदना जी हैं, विमल कुमार जैन हैं, गुरदीप सिंह हैं। आप देखकर बताइए। देखिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, यहाँ आप ध्यान से इसे देखिएगा एक एक शब्द को। आचार्य चंदना जी को ये मिला है, ये बिहार कोटे से प्राप्त किए हैं और इनका जो क्षेत्र है वो सामाजिक कार्य का है। तो इसका जो बी वाला ऑप्शन है उसको हम चुनते हैं। छठवें प्रश्न की ओर चलते हैं। 25 जनवरी 2022 को, ये तारीख आप देख रहे हैं, 25 जनवरी 2022 को किस राज्य के द्वारा अपना स्थापना दिवस मनाया गया? 25 जनवरी को कौन से राज्य की स्थापना हुई थी? असम की हुई थी, हिमाचल की हुई थी, बिहार की हुई थी या फिर तमिलनाडु की हुई थी? या इसमें से कोई भी नहीं चुनने लायक? तो आप हिमाचल को चुनिएगा, यहाँ गलती से आप बिहार को मत चुन लीजिएगा। तो जरा कमेंट सेक्शन में बताइएगा बिहार की स्थापना किस तारीख में हुई थी और कब हुई थी। फिलहाल इसका जो बी वाला ऑप्शन है वो परफेक्ट है। इसके बाद नेक्स्ट सातवें क्वेश्चन में आपसे कहा जा रहा है कि जनवरी 2022, जो कि लेटेस्ट ही कहा जा सकता है, हालांकि 2023 शुरू हो चुका है लेकिन एक वर्ष का current affairs आपको मालूम होना चाहिए। तो जनवरी 2022 में केंद्र शासित प्रदेश जम्मू और कश्मीर, इसकी पुलिस ने कौन सा पुरस्कार प्राप्त किया है? जम्मू और कश्मीर ये विशेष राज्य का दर्जा कभी हासिल किया हुआ था, लेकिन बाद में इसे अलग विशेष राज्य का दर्जा समाप्त करके दो भागों में विभाजित कर दिया गया और यूनियन टेरिटरी का दर्जा दे दिया गया। तो उसमें एक लद्दाख अलग हो गया, जम्मू अलग हो गया, छोटा हो गया। फिलहाल यहाँ आप बताएं जम्मू कश्मीर की जो पुलिस है इसने कौन सा पुरस्कार प्राप्त किया है? सर्वोच्च वीरता पुरस्कार प्राप्त किया है, या फिर आप देखें राष्ट्रीय बहादुरी पुरस्कार इसने प्राप्त किया है, उत्कृष्ट सेवा पदक हासिल कर लिया है, या अति उत्कृष्ट सेवा पदक जो है उसे प्राप्त किया है। ई वाला ऑप्शन भी मौजूद है लेकिन उसकी नौबत नहीं आएगी। इसका जो ए वाला ऑप्शन है वो परफेक्ट है। हाईएस्ट गैलेंट्री मेडल जो है वो जम्मू कश्मीर की पुलिस को प्राप्त हुआ है, सर्वोच्च वीरता पदक। तो ए वाले विकल्प को हमने चुना और आठवें प्रश्न की ओर अब बढ़ चलते हैं। आठवें प्रश्न में आपसे पूछ लिया गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा उच्च न्यायालय डिजिटल न्याय घड़ी शामिल करने वाला भारत का पहला उच्च न्यायालय बन गया है? ये पहला हाई कोर्ट है भारत का। तो आप बताइए ये गुजरात हाई कोर्ट है, दिल्ली हाई कोर्ट है, आंध्रा है या फिर पटना है?
तो ये गुजरात का उच्च न्यायालय है जिसने कि इस प्रकार का काम किया है। तो इसमें से हम किस विकल्प को चुनेंगे? ए वाले को चुनेंगे। ए वाला ऑप्शन हमारा परफेक्ट होता है। नेक्स्ट, प्रश्न संख्या नौ में आपसे पूछा गया कि केंद्रीय मंत्रिमंडल ने वर्ष 2022 की शुरुआत में निम्नलिखित में से किस नदी पर एक पुल के निर्माण के लिए भारत और नेपाल के बीच में समझौता ज्ञापन यानी मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग को मजबूरी दी, मंजूरी दी है। ठीक, मतलब दो देशों के बीच में समझौता ज्ञापन जो है इसको मंजूरी मिली है। तो ये कौन सी नदी के विषय में समझौता हो रहा है जरा देखकर बताइए। पुल का निर्माण करना है, कौन सी नदी पर बनेगा? ये काली पर बनेगा, महाकाली पर बनेगा, नारायणी पर कि ब्रह्मपुत्र पर? तो करेक्ट आंसर इसका क्या होगा? महाकाली नदी है। ध्यान दीजिएगा ये काली नदी नहीं है, काली और महाकाली में कंफ्यूज नहीं होना है, इसका नाम है महाकाली। और केंद्रीय मंत्रिमंडल के द्वारा ये 6 जनवरी 2022 की बात है, धारचूला भारत का और धारचूला नेपाल का, मतलब भारत और नेपाल दोनों के हिस्से में आया। तो इसमें महाकाली नदी पर पुल के निर्माण के लिए ये दोनों के बीच में समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर होते हैं। तो इसके बी वाले विकल्प को हम चुनेंगे। बारीक यहाँ पे विकल्प दिए हैं तो आप देखकर इसमें पहचानिए। प्रश्न संख्या दस को देखिए, इसमें कहा जा रहा है कि Bose the untold story of an inconvenient nationalist, ये पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है और किस पर लिखी गई है ये भी बता दीजिए। वैसे पहचानना आसान है। फिलहाल इसके लेखक का नाम पहले आपको चुनना है, तो यहाँ पर जयंत घोषाल जी का नाम है और डॉक्टर थॉमस मैथ्यू भी हैं, इसके बाद धीरेन्द्र के झा भी हैं, चंद्रचूड़ घोष का भी नाम दिया हुआ है। करेक्ट आंसर क्या होगा? चंद्रचूड़ घोष होगा, ठीक। और आप जानते हैं कि ये पुस्तक किसके ऊपर लिखी गई है, बताने की आवश्यकता नहीं है, इसका डी वाला ऑप्शन जो है वो परफेक्ट है। इसके बाद इलेवेंथ क्वेश्चन को देखिए, पैंतीसवां अफ्रीकी संघ शिखर सम्मेलन 2022 ये संपन्न हुआ, मेजबानी किस देश ने की, मेजबान इसमें कौन था? तो ये होस्टिंग का काम जर्मनी करता है, अमेरिका करता है, इथोपिया ने किया था या फिर माली ने किया था? माली एक बहुत ही विपन्न देश है, गरीब देश, अफ्रीकी देश है, स्थलबद्ध है। फिलहाल इसमें आप बताएं तो करेक्ट आंसर इसका क्या होगा? इथोपिया हो जाएगा। हॉर्न ऑफ अफ्रीका के देशों में शामिल है इथोपिया और उसके द्वारा इस समिट का मेजबानी का काम किया गया था। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या बारह को देखिए। महान बंगाली गायिका है, इनका नाम है संध्या मुखर्जी, इनका देहावसान हो गया, तो इन्हें एक पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, मतलब एक अवार्ड इन्हें दिया गया था, वो कौन सा था? तो इसमें आप देखें ये बंग विभूषण अवार्ड से नवाजी गई थी या फिर पद्म पुरस्कार इनको मिला था। पद्म पुरस्कार का मतलब कि ये पद्म भूषण, पद्म विभूषण और पद्मश्री में से कुछ भी हो सकता है, या फिर सर्वश्रेष्ठ महिला पार्श्व गायिका का राष्ट्रीय पुरस्कार इनको मिला था या दादा साहेब फाल्के दिया गया था। आप बताइए। इनका नाम है संध्या मुखर्जी और इनका देहावसान हुआ है, इसलिए चर्चा में है। करेक्ट आंसर इसका क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा ई वाला, क्योंकि असल बात यह है ई वाले विकल्प को चुनने के पीछे क्या उद्देश्य हो सकता है। ये गायिका जो संध्या मुखर्जी जी हैं, इन्हें केंद्र सरकार से जनवरी 2022 में पद्म पुरस्कार देने का ऐलान किया गया था, लेकिन पद्म पुरस्कार को स्वीकार करने से इन्होंने मना कर दिया था।
ठीक, मतलब ये मना कर देती हैं। और मुखर्जी को 2011 का जो समय था उसमें बंगाल सरकार के द्वारा जो सर्वोच्च नागरिक सम्मान है बंग विभूषण और जय जयंती साउंड ऑफ म्यूजिक का एक जो बंगाली रीमेक है, इसके बाद निशी पद्मा के लिए सर्वश्रेष्ठ महिला पार्श्व गायिका का राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार दिया गया था। तो आप देख रहे हैं कि एक से ज़्यादा उत्तर इसमें मैच कर रहे थे, तो इसीलिए हम ई वाले विकल्प को चुन रहे थे कि उपर्युक्त में से एक से ज़्यादा। पद्म पुरस्कार हालांकि इन्होंने एक्सेप्ट नहीं किया, लेकिन घोषणा तो की गई थी, तो उसको भी हम इस श्रेणी में डाल सकते हैं। बंग विभूषण भी इनको मिला है, तो इसलिए ये सारे पुरस्कार आपको याद रखने हैं। इसके बाद प्रश्न संख्या तेरह को देखिए, पूछा गया है कि फरवरी 2022 में किस सेंट्रल जेल ने कैदियों को देश प्रदेश के करंट अफेयर और अन्य समाचार कार्यक्रमों से अवेयर रखने के लिए, सूचित रखने के लिए अपना radio channel jail Vani F M eighteen point seven seven launch किया है। ये काबिल तारीफ पहल है कि कैदियों को भी करंट अफेयर की जो जानकारियां हैं वो मिलती रहनी चाहिए, मतलब देश दुनिया से वो जागरूक रहें, मतलब उनकी खबर रहे। तो आप बताइए ये कौन सी जेल है? लखनऊ की सेंट्रल जेल है, पटना की सेंट्रल जेल है, भोपाल की सेंट्रल जेल है, इंदौर की सेंट्रल जेल है, इसमें से कौन सा होगा? तो करेक्ट आंसर इसका कौन सा हो जाएगा? डी वाला, इंदौर की ये सेंट्रल जेल है जिसने कि ये काबिल तारीफ काम किया है। हालांकि करंट अफेयर का गलत इस्तेमाल भी हो सकता है, लेकिन ये सार्थक पहल है फिर भी। प्रश्न संख्या चौदह को देखते हैं। भारत में सौ प्रतिशत प्लास्टिक वेस्ट न्यूट्रल कंपनी बनने वाली पहली भारतीय उपभोक्ता कंपनी कौन सी है? तो इसमें जानी पहचानी कंपनियों के नाम है, जैसे कि डाबर, पतंजलि, हिमालय, सिप्ला, ये सारी दवाई की कंपनियां हैं, कुछ आयुर्वेदिक हैं, कुछ एलोपैथिक हैं। आप देखकर बताएं कि ये पहली भारतीय उपभोक्ता कंपनी कौन सी है जिसने कि प्लास्टिक वेस्ट न्यूट्रल बनने का सौ प्रतिशत का जो टारगेट है उसको अचीव कर लिया है। करेक्ट आंसर इसका डाबर हो जाएगा। डाबर के द्वारा ये साहसिक कदम उठाया गया है, इसका जो ए वाला ऑप्शन है उसको चुन लीजिए। इसके बाद पंद्रहवें प्रश्न को देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? अब ये जो स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन होते हैं ये थोड़ी सी समस्या पैदा करते हैं, क्योंकि यहाँ फैक्ट नहीं बल्कि थोड़ी अकल लगानी पड़ती है। तो इसमें दिया हुआ है अलग अलग तरह के करंट अफेयर को एक में मर्ज कर दिया गया। झारखंड राज्य ने अपना पहला आदिवासी मुख्यमंत्री हेमंत बिस्वाल खो दिया। ठीक, इसके बाद जो सेकेंड स्टेटमेंट है वो आपको बता रहा है कि युवा गणितज्ञों के लिए 2021 का जो रामानुज पुरस्कार है गणित के क्षेत्र में दिया जाता है श्रीनिवास रामानुजन की स्मृति में। तो रामानुजन पुरस्कार ये कोलकाता के भारतीय सांख्यिकी संस्थान की एक गणितज्ञ हैं जिनका नाम है नीना गुप्ता, उनको प्राप्त हुआ, मतलब उन्हें इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया। और फरवरी 2022 की बात थी कि फ्रांस और भारत के बीच में नीली अर्थव्यवस्था यानी जो ब्लू इकोनॉमी कही जाती है और महासागर शासन यानी मैरिन एडमिनिस्ट्रेशन पर अपने द्विपक्षीय आदान प्रदान को बढ़ाने के लिए एक रोड मैप पर हस्ताक्षर किए हैं, यानी दोनों के बीच में बातचीत हुई है, समझौता हुआ है। और डी वाला ऑप्शन आपको बता रहा है कि जी ट्वेंटी का जो बीसवां शिखर सम्मेलन था, यहाँ आप देख रहे हैं, माफ कीजिएगा, जी ट्वेंटी का जो शिखर सम्मेलन था और इसका जो संस्करण है वो अठारहवां था। ठीक, बीस शक्तिशाली देश जो कि विकास के क्रम में आगे बढ़ रहे हैं, उनका ये शिखर सम्मेलन था और उसका ये अठारहवां संस्करण था। तो इसका आयोजन किया गया नई दिल्ली में। अब इसमें से आप देखकर बताएं कि कौन सा स्टेटमेंट, ये सारे स्टेटमेंट आपको दे रखे हैं, कौन सा गलत है, रॉन्ग इन्फॉर्मेशन आपको सेलेक्ट करनी है, ध्यान दीजिएगा।
और इसका जो करेक्ट आंसर है वो ई हो जाएगा, क्योंकि एक से ज़्यादा या कोई नहीं वाला विकल्प हमें चुनना पड़ेगा। तो ई वाले ऑप्शन को पहले चुन लेते हैं, अब देखते हैं माजरा क्या है। बात यह है कि ओडिशा के पहले आदिवासी मुख्यमंत्री और साथ ही राज्य के आखिरी कांग्रेस मुख्यमंत्री हेमंत बिस्वाल, ये कांग्रेस पार्टी के थे और ओडिशा के आदिवासी मुख्यमंत्री थे, पहले आदिवासी मुख्यमंत्री। तो यहाँ झारखंड राज्य दे दिया है, इसलिए वो गलत हो गया है। और ये अठारहवां संस्करण 2023 वाला ये जम्मू कश्मीर में आयोजित किया जाएगा। ये बात हो रही है 2023 के संस्करण की, जी ट्वेंटी के, ठीक। तो इसमें जो वेन्यू दिया है आयोजन का वो गलत दिया है, तो इसलिए दो स्टेटमेंट इसमें गलत हो गए हैं। तो एक से ज़्यादा वाला जो विकल्प है उसको हमने चुना। इसमें हमें गलत का चयन करना था, मतलब जो स्टेटमेंट गलत हो उसका चुनाव करना था। तो एक से अधिक स्टेटमेंट इसमें रॉन्ग है, इसे आप ध्यान से देख रहे हैं। इसके बाद प्रश्न संख्या सोलह को देखिए। ग्लोबल एंटरप्रेन्योरशिप मॉनिटर 2021-22 रिपोर्ट में भारत को विश्व स्तर पर किस स्थान पर रखा गया है, कौन से स्थान पर रखा गया है, आप देखकर बताएं। ये सोलहवां क्वेश्चन, करेक्ट आंसर क्या होगा इसका, ध्यान से देखिएगा। इसका जो राइट आंसर है यहाँ देखिए आप, दूसरे चौथे पहले छठवें ऐसे स्थान का क्रम भी दिया हुआ है। फिलहाल चौथा स्थान जो है वो हमें प्राप्त हुआ है। भारत का विश्व स्तर पर कौन सा स्थान है, चौथा। और ये जो मॉनिटर है इसमें भारत को पूरे वर्ल्ड लेवल पर चौथा स्थान दिया गया है। सऊदी अरब इसमें पहले स्थान पे है, सबसे ऊपर है, और उसके बाद नीदरलैंड और स्वीडन का स्थान है और फिर चौथे स्थान पे हम हैं। तो जो शुरुआत के टॉप थ्री हैं वो भी, वो भी आपको मालूम होने चाहिए। इसके बाद सत्रहवें क्वेश्चन की ओर चलते हैं। फरवरी 2022 की बात है, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने 480 एकड़ क्षेत्र में नवनिर्मित जू सफारी का लोकार्पण किया? ये कौन सा राज्य है, दे, इसमें देखकर बताइए। तेलंगाना है, त्रिपुरा है, ओडिशा है, कर्नाटका है, कौन सा होगा? और इसका जो राइट आंसर है वो इसमें ई हो जाएगा। ई वाले को हम चुनते हैं, नॉन ऑफ द एबव और मोर देन वन वाला। तो बात यह है कि 16 फरवरी 2022 की ये तारीख थी। ये बिहार के मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार जी के द्वारा राजगीर में किया गया, मतलब लोकार्पण किया गया। और ये 480 एकड़ क्षेत्र में नवनिर्मित जू सफारी पार्क है। और जू सफारी के निर्माण में बहुत बड़ी लागत आई है, एक सौ छिहत्तर करोड़ रुपए की। तो पर्यावरण या वन्यजीव संरक्षण की दिशा में अगर देखा जाए तो ये बड़ी लागत नहीं है। फिलहाल एक सौ छिहत्तर करोड़ वो राशि आपसे नहीं पूछी जाएगी, लेकिन ये पूछा जा सकता है कि लोकार्पण किसने किया। तो इसमें से कोई भी विकल्प सही नहीं था, इसलिए हमने ई वाला चुना। इसके बाद अट्ठारहवें क्वेश्चन को देखिए। भारतीय नौसेना के बहुपक्षीय अभ्यास जिसका नाम है मिलन 2022, इसका नवीनतम संस्करण फरवरी 2022 में सिटी ऑफ डेस्टिनी के रूप में कहाँ पर शुरू हुआ? ये लेटेस्ट एडिशन है। तो इसमें आप ध्यान दीजिए, सिटी ऑफ डेस्टिनी ये कहाँ पर स्टार्ट किया गया? शिमला में, विशाखापत्तनम में, जोधपुर में या फिर बेलागवी में। अगर वो प्रदेश देता तो चुनना आसान हो जाता, लेकिन यहाँ प्रदेश न देकर बल्कि स्थानों के नाम, शहरों के नाम दिए हुए हैं, तो आप इसमें से देखकर बताइए।
तो करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका बी हो जाएगा विशाखापत्तनम। बिना सोचे समझे इसमें मत लगाइएगा, ध्यान से देख लीजिएगा, जो फैक्ट आपको क्लियर हो उसी को टच करिएगा। तो विशाखापत्तनम वाला जो विकल्प है वो सही। इसके बाद उन्नीसवें प्रश्न को देखते हैं। कहा जा रहा है कि लाभार्थियों से रूबरू, ये स्लोगन आप देख रहे हैं, ये पहल है। तो ये जो पहल है निम्नलिखित में से कौन से मंत्रालय से संबंधित है, किस मंत्रालय के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है? ये आवास और शहरी मामलों का मंत्रालय है, सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय के द्वारा इसको शुरू किया गया है, या महिला और बाल विकास मंत्रालय ने इसको लॉन्च किया है, या सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है। इसमें से आपको देखकर बताना है। और ये जो उन्नीसवां क्वेश्चन है इसका करेक्ट आंसर ए हो जाएगा। ये आवास और शहरी मामलों का मंत्रालय यानी ministry of housing and urban affairs इसके द्वारा लॉन्च की गई है लाभार्थियों से रूबरू। तो इसका जो ए वाला ऑप्शन है उसको हम चुनते हैं और आगे की ओर चलते हैं। बीसवां प्रश्न हमारा इंतजार कर रहा है। अट्ठाईस फरवरी से लेकर तेरह मार्च, ये तारीख आप देख रहे हैं समय। तो इस पूरी तारीख के यानी पूरे समय अंतराल के बीच में पैंतालीसवां अंतर्राष्ट्रीय कोलकाता पुस्तक मेला आयोजित किया गया। तो इस ये जो साल मतलब जब ये मेला आयोजित किया गया तो इसका मुख्य थीम कौन से देश के नाम के तौर पे आप देखेंगे, मतलब कहने का तात्पर्य ये है कि मुख्य थीम देश कौन सा है, फोकल जो थीम कंट्री है वो इसमें से कौन सी है। तो श्रीलंका, बांग्लादेश, चीन, नेपाल देशों के नाम दिए हैं और करेक्ट आंसर इसका कौन सा होगा इसमें से आप देखिए और बताइए। तो ये बांग्लादेश हो जाएगा, ठीक है। इसका जो बी वाला ऑप्शन है उसको हम चुनते हैं, बी वाले विकल्प को चुना। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या इक्कीस को देखिए। कहा जा रहा है कि केंद्र सरकार के द्वारा कितने वर्षों की अवधि के लिए immigration visa foreigners registration tracking, ये जो योजना है इसको 31 मार्च 2021 से आगे बढ़ा दिया गया है, मतलब इसे अग्रांकित कर दिया गया है। तो इसकी अवधि बढ़ाई गई है कितने वर्ष के लिए बताइए? तीन साल के लिए इसको आगे बढ़ा दिया गया है, पाँच साल तक ये और चलेगी, छः वर्ष तक चलेगी, कब तक चलेगी? करेक्ट आंसर पाँच साल के लिए, पाँच साल के लिए इसको बढ़ा दिया गया, मतलब अब ये इकतीस मार्च 2026 तक सक्रिय रहेगी और ये ट्रैकिंग वगैरह इसकी चलेगी और इसे अच्छे तरीके से क्रियान्वित किया जाएगा। तो फिलहाल इसका जो करेक्ट आंसर है वो इसमें पाँच वर्ष हो जाएगा, यानी सी वाले विकल्प को हम चुनते हैं। इसके बाद बाईसवें प्रश्न की ओर चलिए। कहा जा रहा है कि दुनिया के सबसे बड़े मालवाहक विमान Antonov A N two twenty five इसको कीव के पास एक हवाई अड्डे पर हमले के दौरान किस देश के सैनिकों ने नष्ट कर दिया है? रूस और यूक्रेन के बीच में तनातनी चल रही है, दुनिया भर में अशांति व्याप्त है, तो ऐसे प्रश्न बन सकते हैं। अब इसमें आप विकल्प चुनकर बताइए, तो ये यूक्रेन होगा, रूस होगा, अमेरिका होगा या फिर जर्मनी होगा, इसमें से आपको सिलेक्ट करना है। करेक्ट आंसर देखिए इसका रूस हो जाएगा। रशिया के द्वारा ये काम किया गया है, मतलब रूस के जो सैनिक हैं उन्होंने इसे नष्ट कर दिया। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, ये दुनिया का सबसे बड़ा मालवाहक विमान था, इसका नाम था Antonov A N two twenty five, तो इसलिए ये चर्चा में।
इसके बाद प्रश्न संख्या तेईस में पूछा जा रहा है कि मार्च 2022 में निम्नलिखित में से किस मंत्रालय ने विभिन्न श्रेणियों के तहत स्वदेश दर्शन पुरस्कारों का गठन किया है? तो ये जो स्वदेश दर्शन पुरस्कार है, ये किसके सौजन्य से गठित किया गया है? तो सीधी बात है, स्वदेश का दर्शन यानी घूमने की बात हो रही है, तो इसमें मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म ही कुछ काम कर सकता है, पर्यटन से संबंधित बात है ये, तो पर्यटन मंत्रालय, इसमें गेस करना आसान था। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या 24 को देखिए। बिहार मद्य निषेध और उत्पाद संशोधन विधेयक, इसमें बाद में अमेंडमेंट हुआ है, 2022 का ये विधेयक है। इसको बिहार विधानमंडल के दोनों सदनों में कब पारित किया गया है? पारित हो चुका है, लेकिन कब, वो समय आपको बताना है। सितंबर में हुआ था 2022 में, दिसंबर 2021, जनवरी 2022 या जुलाई 2021। तो करेक्ट आंसर इसमें से कुछ भी नहीं ठीक बैठता है, तो हम ई वाले को चुन लेते हैं। असल बात यह है कि ये जो 2022 का विधेयक है, ये 30 मार्च 2022 को बिहार विधानमंडल के दोनों सदनों में पारित किया गया था और विधेयक में संशोधन हुआ तो उसके बाद ये हुआ कि पहली बार जब शराब पीते या नशे में पकड़े गए तो व्यक्ति को जुर्माना देने पर छोड़ा जा सकता है। ये पहले का था, ये पहले का सिस्टम था। और नए कानून के तहत शराब पीकर अगर पकड़े जाएंगे तो उन्हें जुर्माना देना पड़ेगा, जुर्माना नहीं देंगे तो जेल में जाएंगे, एक महीने के लिए जेल की सज़ा हो सकती है। तो पहले अर्थदंड जो लगाया गया था वो ठीक ठाक था, लेकिन अभी उसमें संशोधन करके नियमों को और थोड़ा सा कड़ा किया गया है। तो फिलहाल इसका जो ई वाला ऑप्शन है उसको हम चुनते हैं। प्रश्न संख्या 25 को देखिए। पच्चीसवें क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि नीचे दिए गए देशों में किस एक देश को मार्च 2022 में फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स यानी एफएटीएफ ने अपनी ग्रे लिस्ट में शामिल किया है। ये बदनामों की लिस्ट होती है, तो इस बदनाम लिस्ट में किसको शामिल किया गया है जरा देखकर बताइए। इसमें विकल्प जो दिया है, भारत है, संयुक्त अरब अमीरात है, इराक और ब्राज़ील, तो वो पाकिस्तान वाला डाटा पुराना हो चुका है। अब इसमें से आपको चुनना पड़ेगा, तो इसका हो जाएगा यूएई यानी संयुक्त अरब अमीरात, जो बी वाला ऑप्शन है उसको हम चुनेंगे। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 26 को देखिए। 6 मार्च से लेकर 8 मार्च 2022 तक होने वाला अंतर्राष्ट्रीय ऊंट महोत्सव, ठीक, ऊंट महोत्सव जो है ये किस शहर में आयोजित किया गया आप देखकर बताइए। कन्नूर में, बीकानेर में, गुवाहाटी में, राजगीर में, कहाँ पर किया गया था? तो ऊंट जो है वो रेगिस्तान का जहाज कहा जाता है, जहाँ रेगिस्तान रहेगा वहीं पर ऊंट, तो इसमें से रेगिस्तान खोज लीजिए, बीकानेर, ठीक। बाकी जो जगह हैं वो रेगिस्तानी इलाके में तो है नहीं, तो राजस्थान में बीकानेर और बी वाले ऑप्शन को हमने चुन लिया। तो इसमें भी आप गेस वर्क लगाकर आराम से कर सकते थे। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 27 को देखिए। मार्च 2022 में एशिया के सबसे विशाल उन्यास माफ कीजिए उनहत्तर साल के प्रसिद्ध हाथी राजा की मृत्यु के पश्चात उसे राष्ट्रीय संपत्ति के तौर पर नामित किया गया है। अब ये जो हाथी की मृत्यु हुई है इसे राष्ट्रीय संपत्ति के तौर पर नॉमिनेट तो कर दिया गया, लेकिन ये हाथी जो है ये किस देश से संबंधित है ये आपको बताना है। किस देश या देशों से संबंधित है, एक से ज़्यादा देश भी हो सकते हैं, तो इसीलिए हम ई वाले ऑप्शन को चुनेंगे, ठीक। इसमें जो देशों के नाम दिए हैं ई वाले ऑप्शन को चुनने में बुद्धिमानी है, नॉन ऑफ the above और मोर देन वन वाला।
ऐसा क्यों किया गया? तो एशिया का ये सबसे विशाल हाथी माना जाता था और इसकी उम्र भी अच्छी खासी, हालांकि हाथियों की उम्र ये औसत ही होती है, तो उनहत्तर साल का ये था और ये भारत का हाथी था और श्रीलंका ने शोक व्यक्त किया इस पे। राष्ट्रपति गोताबाया राजबक-, राजपक्षे जो है वो हाथी के शव को भविष्य की पीढ़ियों के लिए संरक्षित करने की बात करते हैं और इसका जन्म भारत में हुआ था, मैसूर वाले इलाके में। तो कुल मिलाकर बात यह है कि दो देश इससे जुड़े हुए हैं, इंडिया और श्रीलंका, तो इसलिए हम एक से ज़्यादा चुन नहीं सकते थे, तो ई वाले को चुन लिया। प्रश्न संख्या 28 को देखिए, इसमें पूछा जा रहा है कि कौन सा कथन सही है, सही स्टेटमेंट की आपको तलाश करनी है। तो मार्च 2022 में कैटलिन नोवाक को हंगरी देश की पहली महिला राष्ट्रपति के तौर पर चुना गया, ये पहला स्टेटमेंट है। दूसरा स्टेटमेंट आपको बता रहा है कि अभिनव चंद्रचूड़ ने Soli Sorabjee life and times नाम की पुस्तक को लिखा है। तो पुस्तक के लेखक का नाम पूछा जाता है, लेटेस्ट जितनी लिखी गई प्रसिद्ध किताबें हैं उनके लेखक का नाम आप देख लीजिएगा, फिलहाल इसे देखिए। और मुंबई में स्थित कंपनी है जिसका नाम है लॉर्सन एंड ट्रूबो, इसने औद्योगिक उत्पादों के लिए भारत का पहला पूर्णतः ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है। जबकि डी वाला जो स्टेटमेंट है वो बता रहा है कि पोलैंड की कैरोलिना बिलावस्का, इन्होंने प्यूर्टो रिको में मिस वर्ल्ड की प्रतियोगिता जो हुई थी उसका सत्तरवां खिताब जीतकर मिस वर्ल्ड बनने का दर्जा हासिल किया है 2021 का। अब इसमें आप बताइए सही कौन सा है, तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो इसमें ई हो जाएगा, क्योंकि सारे कथन सही हैं। तो हम इसमें से ई वाले को ही चुन सकते हैं जिसमें कि मोर देन वन वाला ऑप्शन मौजूद है, यानी ऑल ऑफ एबव को हम इसमें रख सकते हैं। तो कुल मिलाकर ये सभी सही है। तो ऐसा नहीं है कि ये चारों स्टेटमेंट आपको एग्जाम में जस के तस मिल जाएंगे, हो सकता है कि इससे संबंधित एक एक प्रश्न बन जाए। तो ये हर स्टेटमेंट जो है वो एक एक प्रश्न बनाने में सक्षम है, ये जानकारी है, इसे आप इकट्ठी कर सकते हैं। इसके बाद प्रश्न संख्या 29 को देखते हैं। उनतीसवें क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि मार्च 2022 में नशा मुक्त बिहार के लिए हाफ मैराथन, इसका आयोजन कहाँ पर किया गया? गया में किया गया, दरभंगा में किया गया, नालंदा में किया गया या फिर पटना में किया गया, या इसमें से कहीं पर नहीं किया गया? तो पटना में किया गया और इसीलिए चर्चा में है, नशा मुक्त बिहार के लिए हाफ मैराथन थी और बिहार के पटना में इसका आयोजन 27 मार्च 2022 को किया जाता है। आज़ादी के अमृत महोत्सव के अंतर्गत ही सब चल रहा था। फिलहाल इसका जो डी वाला ऑप्शन है, पाटलिपुत्र यानी पटना, उसको चुनते हैं। इसके बाद तीसवें प्रश्न में देखिए, इसमें पूछा गया है कि निम्नलिखित में से किस देश ने फोटो शेयरिंग एप्लीकेशन इंस्टाग्राम पे प्रतिबंध लगाने के बाद अपना नया photo sharing application Rossgram launch किया है। इंस्टाग्राम में जो दिक्कतें थी इस देश को, उसकी वजह से इसने इसे बैन कर दिया, जैसे अपने देश में टिकटॉक बैन हो गया है, तो इंस्टाग्राम को बैन करने के बाद उसका एक विकल्प खोल दिया जो कि है रॉसग्राम, अपनी ओर से स्वदेशी। तो आप बताइए देश कौन सा है? चीन है, रूस है, अमेरिका है या फिर कोरिया है? करेक्ट आंसर क्या होगा? रूस होगा। इस तरह के बड़े कदम रूस और चीन ही उठाते हैं आमतौर पे, तो रशिया इसमें से आप चुन लीजिए। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या 31 को देखिए।
हाल ही में राजधानी नई दिल्ली में तीन मूर्ति स्टेट में एक संग्रहालय का उद्घाटन किया गया है और ये जो म्यूजियम यहाँ पे इनॉग्रेट किया गया है इसका नाम आपको बताना है। तो ये कौन सा है बताइए। इसमें राष्ट्रपति संग्रहालय इसका नाम है, प्रधानमंत्री संग्रहालय है, स्वतंत्रता सेनानी संग्रहालय है, राष्ट्रीय रेल संग्रहालय। तो इसका नाम है प्राइम मिनिस्टर्स म्यूजियम, प्रधानमंत्री संग्रहालय। तो इसमें से बी वाले विकल्प को चुनते हैं और आगे बढ़ते हैं। 14 अप्रैल 2022 को जो भीमराव अंबेडकर की जयंती के अवसर पर इसका लोकार्पण किया गया वो इसमें दर्शाया है। इसके बाद बत्तीसवें प्रश्न को देखिए, गलत का चयन आपको करना है, स्टेटमेंट कौन सा गलत है वो बताना है। तो हाल ही में खबरों में रहा ये एफेसिया डिसऑर्डर जो है ये मनुष्य के मस्तिष्क को प्रभावित करता है, यानी उसके तंत्रिका तंत्र पर प्रभाव डालता है। और मार्च 2022 में सुप्रीम कोर्ट ने तमिलनाडु के वन्नियार समुदाय को दिया जो दस दशमलव पाँच फीसदी का आरक्षण था उसको रद्द कर दिया है। ये जानकारी दी हुई है। अब इसमें से सही कौन सा है और गलत कौन सा वो आप देखेंगे। इसके बाद अप्रैल 2022 की बात की जा रही है। इसमें कहा गया कि भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ये पहला लता दीनानाथ दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रधानमंत्री बन गए हैं, इनको ये अवार्ड दिया गया। और वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के हिसाब से भारत का कृषि निर्यात वित्तीय वर्ष 2021-22 के लिए 50 बिलियन डॉलर से आगे पहुंच गया है। उपर्युक्त में से कोई नहीं का विकल्प भी मौजूद है तो आप उसे चुन सकते हैं। फिलहाल इसमें देखें तो करेक्ट आंसर बत्तीसवें का क्या होगा, इसका ई वाला ही चुनेंगे क्योंकि कोई भी कथन इसमें से गलत नहीं है, सभी कथन जो है वो सही है और कहा गया कि गलत कथन का चयन करिए तो हमारे पास ई वाले को चुनने के अलावा कोई रास्ता नहीं है। फिलहाल इसका ए वाला भी सही है, बी वाला भी, सी वाला भी और डी वाला भी। इसके बाद प्रश्न संख्या तैंतीस को देखिए। तैंतीसवें में कहा गया कि वर्ष 2023 में एफ I H पुरुष हॉकी विश्व कप का पंद्रहवां संस्करण ये दो शहरों में आयोजित किया जाएगा, तो कहाँ पर किया जाएगा? ये गांधीनगर और मुंबई है या फिर भुवनेश्वर और राउरकेला है, वारंगल और बिलासपुर है, लखनऊ और कानपुर है। इसमें आप देखकर बताइए। तैंतीसवां करेक्ट आंसर क्या होगा इसका? इसका बी हो जाएगा भुवनेश्वर और राउरकेला। तो भुवनेश्वर और राउरकेला को इसमें चुन लीजिए, इसका जो बी वाला ऑप्शन है वो परफेक्ट है। इसके बाद थर्टी फोर को देखिए। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर में पूछा गया कि निम्नलिखित में से कौन सा शहर है जिसमें कि वीर कुंवर सिंह विजयोत्सव कार्यक्रम में एक साथ अठहत्तर हजार दो सौ बीस तिरंगे झंडे लहराकर भारत, भारत में मतलब भारत के द्वारा ये प्रयास किया गया, क्योंकि राज्य का प्रयास है तो देश का ही प्रयास होगा। तो Guinness book of world record में अपना नाम इन्होंने दर्ज करवा लिया। ये ये जगह कौन सी है? तो ये जयपुर है, भोजपुर है, जमशेदपुर है कि बाला बालासोर है? यहाँ शहर के नाम के तौर पे है, प्रदेश के नाम के तौर पे नहीं। करेक्ट आंसर क्या होगा इसका? ये भोजपुर है। वैसे भी आप बाबू कुंवर सिंह के नाम पे आप बिहार राज्य से इनको जोड़ सकते थे, जगदीशपुर के रहने वाले थे, तो इसमें से आप भोजपुर को ही चुनेंगे क्योंकि बाकी जो शहर हैं वो इनसे परफेक्ट मैच नहीं करते हैं, तो बी वाले ऑप्शन को चुना। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या पैंतीस को देखिए। हाल ही में अरुणाचल प्रदेश का जो पक्का टाइगर रिजर्व है, ये पक्का टाइगर रिजर्व मतलब वो पक्की ईंटों से नहीं बना है, इसका नाम ही है पक्का टाइगर रिजर्व। तो यहाँ पर राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण की बीसवीं बैठक आयोजित की गई थी। ये पूछा जा सकता है कि कौन सा संस्करण था, तो बीसवां यहाँ लिखा है, उसको भी आप ध्यान दीजिएगा। फिलहाल इसकी अध्यक्षता किसने की थी आप बताइए। ये अरुणाचल प्रदेश में बैठक हुई थी, ये वेन्यू भी पूछा जा सकता है।
फिलहाल ये पैंतीसवां जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, इसमें आप ध्यान से पहले देख लीजिए, भूपेंद्र यादव जी के द्वारा इसकी अध्यक्षता की गई थी। ठीक, तो सी वाले ऑप्शन को हम चुनते हैं। इसके बाद छत्तीसवें प्रश्न को देखिए। अप्रैल 2022 में डीआरडीओ और भारतीय सेना के द्वारा Pinaka M K one advance rocket system और Pinaka area denial munition rocket system जो है इसका सफल परीक्षण किया गया। ये दोनों चीज़ें जो है, मतलब एक तो रॉकेट सिस्टम है, ये आप देख रहे हैं पिनाका एम के वन, और दूसरा पिनाका एरिया डेनियल है, दोनों के नाम भी आपको याद रखने हैं। तो इनका सफल परीक्षण किया गया और इसमें डीआरडीओ और भारतीय सेना दोनों मिले संयुक्त प्रयास कर रहे थे। अब आपको जगह बतानी है, ये पुणे में किया गया परीक्षण, नासिक में किया गया, पोखरण में किया गया कि चित्रदुर्ग में किया गया? तो ये वही हुआ था जहाँ पे परमाणु परीक्षण हुआ था, यानी पोखरण। ठीक, तो पोखरण यानी डी वाले ऑप्शन को हम चुनते हैं। इसके बाद सैंतीसवां प्रश्न देखिए, पूछा जा रहा है कि प्रधानमंत्री मोदी जी ने 16 अप्रैल 2022 को भगवान हनुमान जी की 108 फीट की प्रतिमा का अनावरण किया, कहाँ पर किया? तो अयोध्या में किया, मोरबी में किया, मोरबी गुजरात में है, ऋषिकेश में किया, चित्रकूट में किया, ये चित्रकूट मध्य प्रदेश वाला है। अब इसमें आप देख कर बताइए, तो करेक्ट आंसर इसका मोरबी हो जाएगा। मोरबी गुजरात का जो है, वहाँ पे 108 फीट की जो प्रतिमा है इसका अनावरण किया गया और ये हनुमान जी की मूर्ति है, तो इसमें से बी वाले ऑप्शन को चुनते हैं। इसके बाद अड़तीसवें प्रश्न को देखिए, आज़ादी का अमृत महोत्सव, ये जो पूरा उत्सव का क्रम चल रहा है, इसके दौरान केंद्र सरकार कौन से शहर को निर्यात हब के रूप में विकसित करेगी? ये निर्यात हब के रूप में विकसित यानी एक्सपोर्ट हब बनाने का प्लान किस शहर को है? तो इसमें गुरुग्राम यानी प्राचीन समय तो गुड़गांव देख लें, उसके अलावा गोरखपुर, फरीदाबाद, पानीपत, इसमें नाम दिया हुआ है, देखें आप, शहर का नाम दिया है, प्रदेश का नहीं। करेक्ट आंसर इसका ई होगा, उपर्युक्त में से कोई नहीं, क्योंकि एक साथ कई सारे हब विकसित करने का प्लान है। तो हरियाणा के तीन औद्योगिक शहर गुरुग्राम, फरीदाबाद और पानीपत को निर्यात हब के रूप में विकसित करने की योजना है, इसीलिए हम इसमें से ई वाले विकल्प को चुनते हैं। इसके बाद प्रश्न संख्या उनतालीस को देखिए, पूछा गया है कि कौन से बैंक ने अभी हाल फिलहाल में एमएसएमई के लिए देश का पहला व्यापक open for all digital ecosystem launch किया है। ये कौन सा बैंक है आप देखकर बताएं। आर्यावर्त ग्रामीण बैंक है, पंजाब नेशनल बैंक है, एचडीएफसी है, आईसीआईसीआई बैंक है, या इसमें से कोई नहीं है? करेक्ट आंसर क्या होगा इसका? इसका जो राइट आंसर है वो डी होगा, आईसीआईसीआई बैंक है ये, तो इसमें से डी वाले ऑप्शन को हम चुनते हैं। इसके बाद चालीसवां प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि अप्रैल 2022 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश के दौरे के समय दूधवाणी नाम का एक सामुदायिक रेडियो स्टेशन उद्घाटित किया था? ये आ, कौन सा रेडियो स्टेशन है, मतलब कहाँ पे इसका उद्घाटन किया गया, जगह आपको बतानी है, देखकर बताइए। उत्तर प्रदेश होगा, गुजरात होगा, पुडुचेरी होगा, पंजाब होगा, इसमें से कौन सा होगा?
और करेक्ट आंसर इसका गुजरात हो जाएगा। इसका जो बी वाला ऑप्शन है उसको हम चुनते हैं। इसके बाद फोर्टी वन को देखिए। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन में कहा जा रहा है कि वर्ष 2022 में नीति आयोग के द्वारा जारी राज्य ऊर्जा और जलवायु सूचकांक 2022 के बड़े राज्यों की श्रेणी में उसमें श्रेणीवार विभाजन है। तो बड़े राज्यों की श्रेणी में बिहार राज्य को कौन सी पोजीशन प्राप्त हुई है, इसमें आपको देखकर बताना है। और 41 का जो राइट आंसर है वो इसमें पंद्रहवां हो जाएगा। पंद्रहवें स्थान पे बिहार है तो बहुत अच्छी स्थिति नहीं कही जा सकती है। तो फिफ्टींथ को हम चुनते हैं। इसके बाद प्रश्न संख्या बयालीस में पूछ लिया गया कि केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह जी ने नर्मला नर्मदा, सतलुज और कावेरी फ्लोटिंग सीमा चौकियों का उद्घाटन किया गया। तो इनके द्वारा मतलब गृह मंत्री जी के द्वारा ये सीमा चौकियाँ जो है इनका उद्घाटन किया गया। और भारत और किस देश की सीमा पर ये सीमा चौकियाँ, चूँकि सीमा चौकियाँ हैं तो दो देशों के बीच का जो बॉर्डर है वहीं पर होंगी। तो कौन से दो देशों की सीमाएँ हैं? एक तो अपना देश है, दूसरा कौन सा देश है ये आपको बताना है। अब इसमें नेपाल, बांग्लादेश, श्रीलंका और म्यांमार का नाम दिया है, आप देखकर बताइए, बांग्लादेश हो जाएगा। और मई 2022 में केंद्रीय गृह मंत्री जी के द्वारा ये पश्चिम बंगाल का जो हरिदासपुर बॉर्डर है आउटपोस्ट, वहाँ पे नर्म, नर्मदा, सतलुज, कावेरी फ्लोटिंग सीमा चौकियों का उद्घाटन किया गया। तो इसमें से करेक्ट आंसर कौन सा होगा? इसका बी वाला हो जाएगा। तो बी वाले ऑप्शन को चुनते हैं। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या तिरालीस को देखते हैं। बिहार दिवस के संबंध में कुछ कथन यहाँ पर दिए आप बताइए कि इसमें से सही कौन सा है। तो 22 मार्च 2022 को बिहार दिवस मनाया जाता है। अभी आपसे पूछ लिया था पीछे ही कि बिहार की स्थापना कब हुई थी, तो यहाँ पर उस प्रश्न का उत्तर भी आपको मिल जाएगा। वर्ष 2022 में बिहार दिवस का जो विषय है वो जल जीवन हरियाली है, ये थीम दे रखा है। उसके बाद ये भी बताया गया कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी ने जब बिहार में सत्ता संभाली तो उन्होंने 22 मार्च को बिहार दिवस मनाने का ऐलान किया। और इसी दिन अंग्रेज़ों ने 1912 में, देखिए यहाँ इतिहास का पन्ना भी पलट दिया गया, 1912 में बंगाल से बिहार को अलग करके एक राज्य बनाया था। दोस्तों आप जानते हैं कि 1905 में बंग भंग हुआ था और उसके बाद बंगाल के जो टुकड़े हुए ना वो बाद में जुड़ नहीं पाए, उससे अलग अलग प्रांत अलग कर दिए गए और बंगाल का जो विस्तार और उसकी शक्ति थी वो खो गई। तो बिहार भी उसी से अलग हुआ है, फिलहाल यहाँ डेट दी है। तो आप बताइए कि इसमें से सही कौन सा है, ये जो आप स्टेटमेंट दे रहे, देख रहे हैं इसमें से, तो करेक्ट आंसर क्या होगा? सभी कथन सही हैं, जितने भी दे रखे हैं उसमें कहीं भी कोई त्रुटि नहीं है, इसीलिए more than one of the above का जो ऑप्शन है उसको हम चुनते हैं। ये चारों स्टेटमेंट आप देख लीजिए, ये चारों ही ठीक है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या चौवालीस में कहा जा रहा है कि फोर्ब्स के द्वारा जारी एक रिपोर्ट है जिसका नाम है Forbes highest paid athlete. Highest paid athlete 2022 का ये लिस्ट तैयार किया गया है। तो कौन से खिलाड़ी जब सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले बने हैं, मतलब हाईएस्ट पेड की लिस्ट में अगर शामिल किया गया है तो सबसे ज़्यादा कमाई उनकी होगी। तो सर्वोच्च कमाई करने वाले एथलीट कौन है जिन्हें कि शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है? ये क्रिस्टियानो रोनाल्डो हैं या लियोनेल मेसी हैं या फिर स्टीफन करी का नाम दिया है या फिर लेब्रोन जेम्स का नाम दिया है? इसमें आप देखकर बताएँ।
करेक्ट आंसर इसका लियोनेल मेसी हो जाएगा और इनकी जो पूरी संपत्ति या आमदनी है वो 130 मिलियन डॉलर है। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इनकी पेइंग कितनी ज़्यादा है। तो करेक्ट आंसर इसमें से कौन सा होगा? इसका बी वाला हो जाएगा, इसे हम चुनते हैं। और इसके बाद पैंतालीसवें प्रश्न को देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव में कहा जा रहा है कि विश्व खाद्य पुरस्कार फाउंडेशन जो है इसके द्वारा 2022 वर्ष 2022 का विश्व खाद्य पुरस्कार किसको दिया गया है? ये वर्ल्ड फ़ूड प्राइज जो है ये किसको दिया गया है आप देखें, चारुदत्त मिश्र को दिया गया है, फ्रैंक विलजेक को दिया गया है, सिंथिया रोजन को दिया गया है या सेसिल नटजेवेट को दिया गया है। इसमें नाम आप देख रहे हैं। फोर्टी फाइव करेक्ट आंसर क्या होगा? सिंथिया रोजन इन्हें ये प्राप्त हुआ है और इसका जो सी वाला ऑप्शन है इसको हम चुनते हैं। तो सी वाले विकल्प को चुन लीजिए और इस नाम को आप याद रखिएगा। फिलहाल आगे बढ़ते हैं, फोर्टी सिक्स को देखिए। चार मई 2022 को PM mega integrated textile region and apparel park PM Mitra park योजना पर एक राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन किया गया। तो ये सम्मेलन आयोजित हुआ, ये तो ठीक है, और इसमें डेट भी आपको बताई जा रही है तो डेट भी आप दिमाग में रख सकते हैं। फिलहाल पूछा जा रहा है कि इस सम्मेलन में किस राज्य की सरकारों के अधिकारियों को अपनी प्रस्तुति देने के लिए एक मंच प्रदान किया गया है। बताइए इसमें राज्य कौन सा होगा? छत्तीसगढ़ होगा, बिहार होगा, या फिर आंध्र या फिर यूपी, इसमें से कौन सा होगा? तो हमें ई वाले विकल्प को चुनना पड़ेगा। इसमें ई वाले ऑप्शन को चुनते हैं क्योंकि पीएम मित्र पार्क योजना जो है इस राष्ट्रीय सम्मेलन में आंध्र प्रदेश, बिहार, छत्तीसगढ़, गुजरात, कर्नाटक, इसके अलावा मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र, उड़ीसा, पंजाब, राजस्थान, तमिलनाडु, तेलंगाना, उत्तर प्रदेश, इन सब प्रदेशों के जो अधिकारी हैं उन्होंने अपने अपने राज्यों के लिए जो पीएम मित्र पार्क स्थापित करने के प्रस्ताव हैं उनकी रूपरेखा को पेश किया। तो सबको बोलने का मौका मिला था। इसमें आप किसी एक राज्य को तो चुन नहीं सकते, तो इसमें से मोर देन वन वाला जो ऑप्शन है उसी को हम चुनते हैं, तो ई वाला सही। इसके बाद 47 को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 47 में कहा जा रहा है कि हाल ही में आरबीआई के पूर्व गवर्नर, इनका नाम है विमल जालान, पुराने नोटों पे आपने इनके हस्ताक्षर देखे होंगे, तो इन्होंने एक किताब लिखी है और किताब का प्रकाशन हुआ। तो कौन सी किताब है आप बताइए? ये द इंडिया स्टोरी है या Modi at the rate twenty dreams meet delivery है या फिर अटल बिहारी वाजपेयी नाम की किताब लिख दी है या फिर ऑपरेशन खत्म इन्होंने लिखा है? बताइए इसमें से, मतलब ऑपरेशन ओवर किताब का नाम है असल में, तो इसमें से कौन सा होगा? फोर्टी सेवन करेक्ट आंसर इसका कौन सा होगा देखकर बताइए। ए वाला द इंडिया स्टोरी. वैसे भी आप अंदाजा लगा सकते हैं विमल जालान जो है ये आरबीआई के गवर्नर रहे हैं, तो गवर्नर है तो निश्चित तौर पे अर्थशास्त्र के बड़े निपुण आदमी हैं, तो अर्थशास्त्र से ही संबंधित किताब इन्होंने लिखी होगी, इकोनॉमी से रिलेटेड बुक होगी। तो इसमें बहुत सारी किताबों का नाम आप देख रहे हैं कि वो इकोनॉमी के सेक्टर का है ही नहीं, तो इससे भी आप गेस करके इसमें चुन सकते थे द इंडिया स्टोरी. इसके बाद क्वेश्चन नंबर 48 को देखिए। कहा जा रहा है कि हाल ही में किस भारतीय राज्य और किस देश ने कॉस्मॉस मालाबारिकस परियोजना के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। तो अपने भारतीय राज्य का नाम आपको चुनना है और समझौता ज्ञापन पे दूसरे पक्षधर यानी किसी देश का नाम आपको चुनना है, तो देखकर बताइए। ये असम और जर्मनी है, केरल और नीदरलैंड है, छत्तीसगढ़ और फ्रांस है या फिर महाराष्ट्र और रूस है। ऐसा भी होता है, राज्य और देशों के बीच में भी समझौता होता है। फिलहाल आप देखिए तो करेक्ट आंसर इसका केरल और नीदरलैंड हो जाएगा। इसका जो बी वाला ऑप्शन है ना, उसको चुन लेते हैं। इनके बीच में ये जो मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग है, उस पर हस्ताक्षर किया गया है। और अठारहवीं शताब्दी में दक्षिणी राज्य के इतिहास को चित्रित करने में मदद के लिए पूरी परियोजना जो है, इस पर समझौता हुआ है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन को देखते हैं। एक मई से लेकर पंद्रह मई 2022 तक ब्राजील में आयोजित ग्रीष्मकालीन जो डेफलिम्पिक्स है, ओलंपिक की तर्ज पे 2021 का ये संस्करण था, इसमें भारत को कुल 17 पदक के साथ पदक तालिका की सूची में कौन सा स्थान प्राप्त हुआ? तो भारत ने इसमें 17 पदक जीते और इसका आयोजन ब्राजील में हुआ था। कब हुआ था? एक मई से लेकर पंद्रह मई। ये छोटी छोटी सूचनाएं हैं जो कि पूछी जा सकती हैं। फिलहाल इसमें भारत की पोजीशन आपको बतानी। तो करेक्ट आंसर इसका कौन सा होगा? इसमें आप देखकर बताइए। देखिए इसका राइट आंसर होगा नौवां स्थान। भारत को नाइन्थ रैंक प्राप्त हुई थी और कुल सत्रह पदक इसने जीते थे, जिसमें से कि आठ स्वर्ण थे, एक चांदी का तमगा था और आठ कांसे के थे। और पहला स्थान यूक्रेन को प्राप्त हुआ था एक सौ अड़तीस पदकों के साथ। दूसरा स्थान संयुक्त राज्य अमेरिका का था। पहला दूसरा भी आपको मालूम होना चाहिए। फिलहाल भारत की पोजीशन थी नौवीं। इसके बाद पचासवें क्वेश्चन को देखिए। कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय क्रिकेटर या अभिनेता लगातार बीसवें साल यूनिसेफ के सद्भावना दूत के तौर पे बना रहेगा? तो बताइए इसमें कौन से एक्टर या फिर फिर प्लेयर है, मतलब क्रिकेटर है असल में। तो अक्षय कुमार, सचिन तेंदुलकर, अनुपम खेर और सौरभ गांगुली, मतलब या तो अभिनेता है या फिर क्रिकेटर है। तो देखकर बताइए करेक्ट आंसर पचासवें का क्या होगा? बी वाला होगा सचिन तेंदुलकर। ये अभी भी बने रहेंगे इस पद पे, तो इसमें से हम किस ऑप्शन को चुनेंगे? बी वाले ऑप्शन को। इसके बाद फिफ्टी वन को देखिए। कहा जा रहा है कि सप्ताह भर चलने वाली शीतल षष्ठी ये पवित्र हिंदू त्यौहार है, कौन से राज्य से संबंधित है आप देखें। तो ये ओडिशा राज्य से संबंधित है, कई बार चर्चा में भी था। और शीतल षष्ठी ये विशेष त्यौहार है जिसमें कि भगवान शिव और माता पार्वती का विवाह और विवाह आयोजन का पूरा जो स्वांग है वो रचा जाता है। तो इसमें से हम करेक्ट आंसर किसको चुनेंगे? इसमें से ओडिशा को चुन लेंगे और आगे बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या दोनों ओर लगा लीजिए, ओडिशा। 52 को देखिए। वर्ष 2022 में ब्रेन ट्यूमर के बारे में जागरूकता का प्रसार करने के लिए ब्रेन ट्यूमर दिवस, ये विश्व ब्रेन ट्यूमर दिवस है, इसको टुगेदर वी आर स्ट्रांग इसके साथ कब मनाया गया? मतलब ये दिवस की थीम है, हर अंतर्राष्ट्रीय दिवस के साथ कोई ना कोई थीम जुड़ी रहती है, तो ये थीम यहाँ पर दे रखी है, पूछा जा सकता है। तो आप बताएं इसकी तारीख क्या है? तारीख इसकी अगर देखें तो 8 जून की है और इसमें से हम बी वाले ऑप्शन को चुनते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 53 को देखिए। जून 2022 की बात है। क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2023 की सूचकांक में किस भारतीय संस्थान को सर्वोच्च रैंक प्राप्त हुई है? कौन सी आ, कौन सा भारतीय संस्थान है? टेक्निकल इंस्टीट्यूट्स के ही नाम दिए हैं, तो कौन सा भारतीय संस्थान है जिसको कि पहला स्थान प्राप्त हुआ है? ये आईआईटी बॉम्बे है, दिल्ली विश्वविद्यालय है, आईआईटी रुड़की है, आईआईटी मद्रास है। तो इसमें से हम किसी को भी नहीं चुन सकते। भारतीय विज्ञान संस्थान यानी आईआईएससी जो है इसको सर्वोच्च स्थान दिया गया था। और उसके बाद अगर हम देखें तो आईआईटी बॉम्बे और आईआईटी दिल्ली जो है ये उसके बाद वाली पोजीशन पे आते हैं। और शीर्ष जो एक हज़ार भारतीय संस्थानों की वैश्विक स्तर पर अगर देखा जाए तो शीर्ष एक हज़ार में भारतीय संस्थानों की कुल संख्या 22 से बढ़कर 27 हो गई है। तो ये थोड़ा सा यहाँ प्रशंसनीय है। 22 से हमने इजाफा करके 27 तक पहुँचा दिया है। हो सकता है कि हम 100 और उससे भी आगे क्रॉस करें, लेकिन वो भविष्य की बात है। तो यहाँ आप ध्यान दीजिएगा कि पहली पोजीशन पे कौन था? ये आई I S C था, यानी भारतीय विज्ञान संस्थान। इसके बाद आगे बढ़ते हैं 54 को देख लीजिए। इसमें पूछा जा रहा है कि 2012-13 का जो वर्ष था, मतलब सत्र था, वहाँ से लेकर 2018-19 में सबसे ज़्यादा किसानों की आय में बढ़ोतरी कौन से राज्य में हुई थी? यहाँ राज्य का नाम आपको चुनना है। केरल है, तमिलनाडु है, बिहार है, उत्तर प्रदेश है। इसमें से विकल्प आपको चुनना है और ई वाला जो ऑप्शन है वो भी यहाँ मौजूद है विकल्प के तौर पे। जब कोई भी सही नहीं होगा तो उसकी ओर हम जाएँगे। फिलहाल इसका करेक्ट आंसर बिहार होगा, तो बिहार को हम चुन लेते हैं। इस तरह के प्रश्न जिसमें कि बिहार राज्य को शामिल किया जा रहा हो वो बन सकते हैं और उनकी संभावनाएं ज़्यादा होती हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फाइव को देखते हैं। फिफ्टी फोर के बाद ये अगले क्रम में सीमा सड़क संगठन, यानी जिसे आप बी आर ओ कहते हैं शॉर्टकट में, यानी बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन का फुल फॉर्म। तो इसके द्वारा अरुणाचल प्रदेश में निम्नलिखित में से किस सुरंग का उत्खनन का काम पूरा कर लिया है? ये जो सुरंगें हैं ये आज के समय में मुसीबत की जड़ बनती जा रही हैं पर्वतीय क्षेत्रों में, लेकिन मनुष्य अपने विकास के पहिए को थामना नहीं चाहता है, तो इसलिए वो लगातार सुरंगें खोदता है, अपने आने जाने का मार्ग प्रशस्त करता है। फिलहाल आप बताइए ये कहाँ पर पूरा हो गया है, मतलब कौन सी सुरंग है? तो ये नेचिफू सुरंग है, यहाँ आप देख रहे हैं, या फिर नंदनी है, या फिर सेला है, या फिर जवाहर सुरंग है। देखकर बताइए। करेक्ट आंसर नेचिफू हो जाएगा। और 20 मई 2022 को ये उत्खनन का काम जो है अरुणाचल प्रदेश में कंप्लीट हो गया है। तो आगे बढ़ते हैं, नेचिफू को हमने चुना, यानी ए वाला ऑप्शन इसका परफेक्ट है। 56 को देखें, 56 में कहा जा रहा है गलत कौन सा है, तो पहले तो आप स्टेटमेंट पढ़ लीजिए। जून 2022, जून 2022 में दक्षिणी कोरिया ने नूरी नाम का अपना स्वदेशी अंतरिक्ष रॉकेट लॉन्च किया है। और चीन ने पिछले वर्ष दिसंबर 2021 में वर्ष 1990 के बाद पहली बार निकारागुआ में दूतावास को खोल दिया, उससे पहले बंद कर लिया था। और हाल ही में राजस्थान एल रूट सर्वर प्राप्त करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है, यहाँ आप देख रहे हैं। और बिहार के बोध गया में बुद्ध इंटरनेशनल वेलफेयर मिशन के द्वारा भगवान बुद्ध की शयन मुद्रा में सबसे बड़ी मूर्ति बनाई जा रही है। तो इसमें से गलत कौन सा है? यहाँ जो चार स्टेटमेंट आप देख रहे हैं, गलत विकल्प का चयन आपको करना है और करेक्ट आंसर इसका इसमें से ई वाला ही होगा, ई वाले को चुन लेते हैं क्योंकि कोई भी कथन गलत नहीं है। और इस तरह के प्रश्नों में ज़्यादा संभावना यही होती है कि जो ई वाला विकल्प है वही सही हो। हालांकि हमेशा गेस वर्क में नहीं रहना चाहिए, पहले अपनी तैयारी पर भरोसा करना चाहिए। तो ई वाले विकल्प को इसलिए चुना क्योंकि जितने भी यहाँ स्टेटमेंट हैं वो सभी सही हैं, कुछ भी गलत नहीं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 57 को देखिए। 57 में कहा जा रहा है कि जून 2022 में किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में मेनार पक्षी गांव को आर्द्र भूमि क्षेत्र के तौर पर घोषित किया गया? जलीय क्षेत्र जो कि प्रवासी पक्षी या फिर स्थानीय पक्षी प्रजातियों का आवास बना रहे और बहुत सारी प्रजातियों को अपने में आश्रय दे, तो उसे आर्द्र भूमि के तौर पर डिक्लेयर किया जाता है। उसमें से जो अंतर्राष्ट्रीय महत्व की होती हैं वो रामसर में शामिल होती हैं। तो फिलहाल वो तो आगे की बात है। यहाँ पर लोकल लेवल पे आर्द्र भूमि क्षेत्र घोषित किया गया, तो ये कौन से राज्य में है? मेनार पक्षी गांव ये मध्य प्रदेश में है, तमिलनाडु में है, ओडिशा में है कि जम्मू कश्मीर में? करेक्ट आंसर इसका जो करेक्ट आंसर है वो इसमें ई होना चाहिए। नॉन ऑफ the above का जो ऑप्शन है उसको हमने चुना। असल में विभिन्न संरक्षण के प्रयास के बाद ये राजस्थान का मेनार गांव है, उदयपुर जिले में पड़ता है, जिसे कि नई आर्द्र भूमि के तौर पे अधिसूचित किया है। तो राजस्थान तो इसमें कहीं था ही नहीं, इसीलिए हमें ई वाला चुनना पड़ा। इसके बाद 58 को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 58 में कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किसे भारतीय सार्वजनिक उपक्रमों के जन जनक के रूप में जाना जाता है, और इनका हाल फिलहाल में देहावसान हो गया है तो इसलिए चर्चा में है। फिलहाल डॉक्टर वेंकट रमन कृष्णमूर्ति, इनका नाम हम चुनेंगे और इसमें से जो डी सी वाला ऑप्शन है उसको सही मानेंगे। ठीक है, इनका हाल में देहावसान हो गया। जून 2022 में ये सार्वजनिक उपक्रमों के जनक थे और सत्तानवे वर्ष की अवस्था में इनका निधन हो गया। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या उनसठ को देखते हैं। तो कहा जा रहा है कि जून 2022 में सुप्रीम कोर्ट के अनुसार राष्ट्रीय उद्यानों, वन्यजीव अभ्यारण्यों में सीमा से कम से कम कितने किलोमीटर के पारिस्थितिकी संवेदनशील क्षेत्र होने चाहिए, मतलब इको सेंसिटिव जोन, उसका रेंज कितना होना चाहिए। तो रेंज यहाँ दी हुई है दो किलोमीटर, डेढ़ किलोमीटर, साढ़े तीन या फिर एक किलोमीटर। अब इसको आप देखें और बताएं, ये एनवायरनमेंट का टॉपिक है और अच्छा इसमें तरीके से दे रखा है। तो डी वाला होगा एक किलोमीटर का जो रेंज है वो इसमें होना चाहिए, मतलब इतना जो सीमा रेखा है वो होनी चाहिए कम से कम एक किलोमीटर। इसके बाद साठवें प्रश्न में चलते हैं और साठवें प्रश्न में आपसे कहा जा रहा है कि भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण के द्वारा चौथे राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2021-22 में बड़े राज्यों की श्रेणी में बिहार को कौन सी रैंक प्राप्त हुई है? तो सोलहवीं रैंक प्राप्त हुई है। ये तो सिंपल है, इसमें आपने बहुत बार इसको डाटा में देखा होगा, सोलहवां स्थान बिहार को प्राप्त हुआ है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या इकसठ को देखते हैं। कहा जा रहा है, यहाँ आप देखें कि हाल ही में रेल के माध्यम से नशीले पदार्थों पदार्थों की तस्करी के खिलाफ रेलवे सुरक्षा बल के द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा ऑपरेशन शुरू किया गया? तो इसमें आप जो देख रहे हैं यहाँ ऑपरेशन आहट है, नार्कोस है, यात्री सुरक्षा है, ब्लैंक है। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑपरेशन नार्कोस। और नशीले पदार्थ और मन प्रभावी पदार्थ, मतलब मन को प्रभावित, तंत्रिका तंत्र को प्रभावित करने वाले जो मादक पदार्थ होते हैं, उनके खतरे पर ध्यान आकृष्ट कराने के लिए ऑपरेशन नार्कोस नाम का एक कोड तैयार किया गया है और रेल के माध्यम से नशीले पदार्थों की तस्करी के खिलाफ एक अभियान के तौर पे लॉन्च किया गया है। तो ये 2022 की बात थी, जून 2022 की बात थी। तो इसमें ऑपरेशन नार्कोस को आप याद रखेंगे, इसका जो बी वाला ऑप्शन है वो इसमें परफेक्ट है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 62 को देखिए। कहा जा रहा है कि हाल ही में टी ट्वेंटी क्रिकेट में 300 चौके लगाने वाले पहले भारतीय बन गए, ये है कौन? तो रोहित शर्मा है। इस, ये करंट अफेयर में या अखबार में भी ऐसे आप न्यूज़ देख लेते हैं। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या तिरसठ को देखिए। जुलाई 2022 में केंद्र सरकार ने राज्य और केंद्रीय करों पर, यहाँ आप देख रहे हैं राज्य और केंद्रीय करों पर जो शुल्क और कर है उनमें छूट की योजना को किस वर्ष तक के लिए बढ़ा दिया है? ये शुल्क और करों में जो छूट की योजना थी इसको आगे की ओर अग्रेषित कर दिया गया है। तो इसमें बढ़ाया गया है कब तक? 2026 तक, 2028 तक, 25 तक, 2024 तक ही बढ़ाया गया है, ज़्यादा लंबा इसको नहीं खींचा गया है। तो इसमें से ईयर 2024 को हम चुनेंगे। इसके बाद 64 को देखिए।
हाल ही में मेंशनिंग फीचर ये एक लॉन्च किया गया है और यह फीचर किस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से संबंधित है? मतलब किसी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है। ये फेसबुक है, WhatsApp है, ट्विटर है या रोजग्राम है। अभी इंस्टाग्राम को बैन करके रोजग्राम को लॉन्च किया गया था, पीछे हमने देखा इसे। फिलहाल इसमें आप देखकर बताएं, अ मेंशनिंग फीचर, करेक्ट आंसर इसका क्या होगा? ट्विटर हो जाएगा। और ट्विटर आजकल बड़े ही उथल पुथल से गुजर रहा है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 65 को आप देखें, स्टॉकहोम में नीरज चोपड़ा ने डायमंड लीग में अपना ही रिकॉर्ड तोड़कर कितने मीटर दूर तक भाला फेंककर रजत पदक जीता है। ओलंपिक में सोना प्राप्त करके इन्होंने चौंका दिया सबको, अपनी प्रतिभा का सर्वोच्च प्रदर्शन किया। फिलहाल इसमें आप बताएं कितनी दूरी का इन्होंने भाला फेंका और ये खिताब जीता, रजत पदक जीता। तो करेक्ट आंसर इसका 65 का क्या होगा? ये नवासी दशमलव नौ चार मीटर होगा। तो ये कम संभावना है कि लंबाई पूछी जाए, ये लेंथ पूछी जाए, इसकी संभावना कम है, लेकिन ये पूछा जा सकता है कि कहाँ पर इन्होंने जीता या किसने जीता डायमंड लीग में अवार्ड, रजत पदक जीतने वाले खिलाड़ी कौन है। तो इस तरीके से आपसे पूछा जा सकता है, तो आपको इसमें फैक्ट पता होने चाहिए। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 66 को देखते हैं। वर्ष 2025 में आयोजित होने वाले महिला एक दिवसीय विश्व कप की मेजबानी कौन सा देश करेगा? श्रीलंका करेगा, भारत करेगा, पाकिस्तान करेगा या फिर सऊदी अरब करेगा? 66 करेक्ट आंसर इसका भारत होगा, भारत के द्वारा ये किया जाएगा। इसका जो बी वाला ऑप्शन है उसको हम चुनते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 67 को देखें, बर्मिंघम में आयोजित कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 के नौवें दिन किसने भारत को रजत पदक दिलाया, दिलाने का काम किया? ये दिनेश कुमार के द्वारा किया गया, मतलब उन्होंने प्राप्त किया चांदी का तमगा, या नवनीत सिंह ने प्राप्त किया, चंदन कुमार ने प्राप्त किया, या सुनील बहादुर। तो ये चंदन कुमार सिंह के द्वारा प्राप्त किया गया और ये बिहार के रहने वाले हैं। बिहार के चंदन कुमार सिंह ये नौवें दिन जो कॉमनवेल्थ गेम का नौवां दिन था उस दिन भारत को रजत पदक दिलाने में कामयाब होते हैं। इसके बाद अड़सठवें प्रश्न को देखिए, निम्नलिखित में से किस राज्य ने शिक्षा से संबंधित ई संबंधन पोर्टल को लॉन्च किया है? तो ये बिहार राज्य है। 22 जुलाई 2021 को शिक्षा से संबंधित ये विजय कुमार चौधरी जी जो बिहार के शिक्षा मंत्री हैं उनके द्वारा लॉन्च किया गया था। तो करेक्ट आंसर इसका बिहार हो जाएगा, ये सिंपल क्वेश्चन था। इसके बाद उनहत्तरवें नंबर के क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि विश्व हाथी दिवस प्रतिवर्ष किस दिन मनाया जाता है? ये 8 अगस्त को मनाया जाता है, 17 को मनाया जाता है, 12 को या फिर 29 को। तो करेक्ट आंसर इसका 12 अगस्त हो जाएगा। ठीक है, इसमें से जो सी वाला ऑप्शन है उसको हम चुनते हैं, इसके सी वाले विकल्प को हम चुन लेते हैं और आगे चलते हैं। प्रश्न संख्या 70 को देखिए, अगस्त 2022 में भारतीय कंपनियों ने पहली बार किस देश से पेट्रोलियम कोक का आयात किया था? ये देश कौन सा था इसमें आप देखकर बताइए। तो ये वेनेजुला था। ये सब फैक्चुअल क्वेश्चन है, बस आपको आता रहे तो आप टिक करके आगे बढ़ते जाएंगे। वेनेजुला से इन्होंने आयात किया था, ए वाले ऑप्शन को हम चुनते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 71 को देखिए, अगस्त 2022 में किस भारतीय परोपकारी व्यक्ति को Bill and Melinda Gates Foundation के न्यासी बोर्ड इसमें नॉमिनेट किया गया है? ये कौन है? एम दामोदरन है, आशीष धवन है, शिव नादर है या फिर हेलेन, हेलेन डी गेल है। इसमें से किसका नाम आएगा बताइए।
तो ये नॉमिनेट करने का काम आ, मतलब किसके नाम से किया गया है इसमें आप देखें तो आशीष धवन का नाम आता है, इसमें से जो बी वाला ऑप्शन है उसको हम चुनते हैं। ठीक, आशीष धवन का नाम इसमें ऐड किया गया है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, ये अगस्त 2022 की न्यूज़ है तो पूछी जा सकती है। जो करीब वाला करंट करंट अफेयर होता है, लेटेस्ट वाला, मतलब ज़्यादा नज़दीक के महीनों वाला, शुरुआती जो छः महीने हैं, तो उनमें पूछे जाने की संभावना ज़्यादा होती है। तो इसमें से बी वाले ऑप्शन को चुनकर बहत्तरवें प्रश्न को देखने चलते हैं। इसमें कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से महाराष्ट्र के किस शहर में राज्य का पहला दिव्यांग पार्क स्थापित किया जाएगा? ये महाराष्ट्र का कौन सा शहर है? तो नागपुर में स्थापित किया जाएगा। ये जो वेन्यू है इसका कौन सा होगा? नागपुर होगा, जो कि इसमें कहीं नहीं दिया गया है। इसमें आप देख रहे हैं नागपुर कहीं नहीं दिया है, तो इसमें ई वाला जो ऑप्शन है उसको चुनते हैं कि उपर्युक्त में से कोई नहीं। इसके बाद तिहत्तरवें प्रश्न में चलिए। जुलाई 2022 में गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड ने किस देश की बैटी नेश नामक एक छियासी वर्षीय महिला को सबसे लंबे समय तक सेवा में रहने वाली और दुनिया की सबसे उम्रदराज फ्लाइट अटेंडेंट के तौर पे मान्यता दी? अब इनकी उम्र आप देखें छियासी वर्ष और फ्लाइट अटेंडेंट के तौर पे सबसे उम्रदराज के तौर पे मान्यता प्राप्त करती हैं। ये कौन से देश की रहने वाली हैं, सिर्फ इतना आपको इसमें बताना है। तो करेक्ट आंसर इसका कौन सा होगा, इसमें देखकर बताइए। यहाँ जो ऑप्शन दिए हैं उसमें अगर आप देखें तो अमेरिका इसका सही जवाब होगा, सी वाला, अमेरिका की ये रहने वाली है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 74 पूछा जा रहा है कि कौन सा बंदरगाह भारत का 100% लैंड लॉर्ड लैंड लॉर्ड मॉडल वाला बंदरगाह बन गया है। अब ये लैंड लॉर्ड मॉडल बंदरगाह कौन बन गया है, इसमें आप देखिए तो चेन्नई बंदरगाह है, जवाहरलाल नेहरू पोर्ट है, मुंबई बंदरगाह है, कोचीन है। जवाहरलाल नेहरू पोर्ट ये जो है ना ये मॉडल पोर्ट बन गया है और इसमें से करेक्ट आंसर हम चुनेंगे बी वाले को। पचहत्तरवें प्रश्न की ओर चलते हैं। पचहत्तरवें में कहा जा रहा है कि जुलाई 2022 में किस धार्मिक शहर को शंघाई सहयोग संगठन की पहली सांस्कृतिक और पर्यटन राजधानी के तौर पर घोषित किया गया है? इसमें से ये कौन सा देश है आप देखकर बताइए। तो यहाँ पर शहर का नाम असल में पूछा है, ये उज्जैन है, अमृतसर है, हरिद्वार है, वाराणसी है। देखकर बताइए ये सांस्कृतिक और पर्यटन राजधानी के तौर पर घोषित किया गया है और किसके द्वारा घोषित किया गया है ये भी पूछना है, पूछा जा सकता है। तो इसमें पचहत्तरवें प्रश्न को अगर आप ध्यान से देखें तो इसका करेक्ट आंसर होगा वाराणसी। तो इसमें से डी वाले ऑप्शन को चुनते हैं, इसका जो डी वाला विकल्प है वो सही। इसके बाद छिहत्तरवें प्रश्न को देखिए। हाल ही में भारत के संकेत सरगर ने राष्ट्रमंडल खेल 2022 में रजत पदक जीतने वाले भारत के पहले एथलीट का दर्जा हासिल किया है। तो संकेत सरगर जो है ये कौन से खेल से संबंधित है, बस इसमें आपको यही देखना है। तो ये टेबल टेनिस खेलते हैं, जूडो के दाव लगाते हैं, या फिर बॉक्सिंग करते हैं, या फिर वेट लिफ्टिंग का काम करते हैं। तो ये वेट लिफ्टर है, भारोत्तोलक है और इसका जो डी वाला ऑप्शन है उसको हम चुनते हैं। इसके बाद सतहत्तरवें प्रश्न में आपसे पूछा गया कि अगस्त 2022 में बिहार विधानसभा के सत्रहवें अध्यक्ष के रूप में किसको चुना गया है। तो ये तो अवध बिहारी चौधरी जी हैं, इसमें से जो बी वाला ऑप्शन है उसको आप सीधे सीधे चुन सकते हैं। इस तरह के प्रश्न आपके गलत नहीं होने चाहिए।
अठहत्तरवें प्रश्न को देखिए, सही कथनों का आपको चयन करना है, मतलब एक से ज़्यादा भी सही हो सकता है, या फिर आप देखें तो बिहार का सबसे बड़ा और दूसरा तारामंडल दरभंगा जिले में बनाया जा रहा है, इसकी जो लोकेशन है वो दरभंगा में है। भारत और ब्रिटेन संयुक्त रूप से राष्ट्रमंडल राजनयिक अकेडमी कार्यक्रम को स्थापित करेंगे, ये एक मामला है। और सी वाला जो स्टेटमेंट है वो आपको बता रहा है कि जून जुलाई 2022 में सात दिवसीय खारची पूजा महोत्सव जो है ये त्रिपुरा में आयोजित किया गया, पूर्वोत्तर। और रिलायंस इंडस्ट्री ने पेरिस ओलंपिक 2024, ध्यान दीजिएगा जो 2024 का ओलंपिक है वो पेरिस में होगा, तो पेरिस ओलंपिक 2024 में इंडिया हाउस की स्थापना के लिए भारतीय ओलंपिक संघ के साथ समझौता किया है। अब इसमें से सही कथन का आपको चयन करना है, यह है प्रश्न संख्या अठहत्तर। और इसका जो राइट आंसर है वो इसमें ई हो जाएगा, क्योंकि सारे स्टेटमेंट सही हैं, किसी एक को हम नहीं पकड़ सकते, सबको पकड़ना पड़ेगा, तो ई वाले को चुनते हैं। इसके बाद प्रश्न संख्या उन्यासी को देखिए, इसमें कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किस स्थान पर हड़प्पा संस्कृति पर दुनिया का सबसे बड़ा संग्रहालय स्थापित किया जा रहा है? तो ये कहाँ पर किया जा रहा है? राखीगढ़ी में किया जा रहा है। करेक्ट आंसर इसका सी वाला हो जाएगा, राखीगढ़ी। ये क्वेश्चन अच्छा है, ये हिस्ट्री से भी है और करंट अफेयर से भी जुड़ा है, तो दोनों को मिक्स करके आप इसे याद कर सकते हैं। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, देखिए हड़प्पा संस्कृति पर दुनिया का सबसे बड़ा संग्रहालय जो है ये हरियाणा का है, राखीगढ़ी। राज्यवार अगर देखें तो हरियाणा, वैसे जगह का नाम है राखीगढ़ी, तो यहाँ पर इसे स्थापित किया जाएगा। इसके बाद प्रश्न संख्या अस्सी को देखें, सितंबर 2022 यानी अभी नज़दीक की ही बात है, तो सितंबर 2022 में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने राज्य के उनतीसवें जिले मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी का शुभारंभ किया है? मतलब किस जिले में किया है, तो ये आप राज्य का नाम यहाँ पे आपको असल में बताना है। प्रश्न में जो जिले का नाम आप देख रहे हैं वो इस राज्य का, जिस राज्य का नाम आप यहाँ से चुनेंगे उसका उनतीसवां जिला बन गया है और ये सितंबर की ही बात है। फिलहाल इसका जो करेक्ट आंसर है वो इसमें से कौन सा होगा, देखकर बताइए। ये छत्तीसगढ़ राज्य है, तो छत्तीसगढ़ यानी सी वाले ऑप्शन को हम चुनते हैं और यहाँ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा ये काम किया गया। इसके बाद प्रश्न संख्या इक्यासी को देखिए। इक्यासीवें में कहा जा रहा है कि हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुजरात के अहमदाबाद में किस नदी पर बने अटल ब्रिज का उद्घाटन किया है? तो ये साबरमती नदी है, सिंपल क्वेश्चन है, इसका जो करेक्ट आंसर है वो डी हो जाएगा। इसके बाद बयासीवें क्वेश्चन को देखिए, हाल ही में किस राज्य में स्थित Padmaja Naidu Himalayan zoological park, park को देश का सर्वश्रेष्ठ चिड़ियाघर घोषित किया गया है? ये कौन सा है बताइए, कौन सा राज्य है? पश्चिम बंगाल है, यूपी है? तो ये वेस्ट बंगाल ही है, सितंबर 2022 की बात है। दार्जिलिंग में पद्मजा नायडू ये जूलॉजिकल पार्क जो है इसको सर्वश्रेष्ठ चिड़ियाघर का दर्जा मिला है, तो वेस्ट बंगाल को चुनते हैं, ए वाला ऑप्शन इसका परफेक्ट है। इसके बाद तिरासीवें प्रश्न को देखिए, सितंबर 2022 में तेलंगाना सरकार ने राज्य के नए सचिवालय का नाम किसके नाम पर रखने का फैसला किया है? करेक्ट आंसर इसका क्या होगा? भीमराव रामजी अंबेडकर यानी बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर, आप सीधे सीधे समझ लें, सी वाला जो ऑप्शन है उसको चुनते हैं। इसके बाद चौरासीवें नंबर के क्वेश्चन को देखिए, हॉकी इंडिया के नए अध्यक्ष के तौर पर किसको चुना गया है? तो इसमें जो नाम आप देख रहे हैं इसमें धनराज लाकड़ा है, दिलीप तिर्की है, नरेंद्र बत्रा है। दिलीप तिर्की का नाम चुनते हैं, इसका जो बी वाला ऑप्शन है वो परफेक्ट। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 85 को देखिए, 28 से लेकर 30 सितंबर 2022 तक यूनेस्को मोंडिया कल्ट 2022 विश्व सम्मेलन ये कहाँ से आयोजित किया गया है?
मतलब इसमें आपको रेंज दी हुई है, समय इसका समय अंतराल दिया है और ये देश कौन सा है आपको देखकर बताना है। स्पेन है, मैक्सिको है, जर्मनी है या फिर कौन सा? तो ये मैक्सिको है, ठीक है। इसका जो करेक्ट आंसर है इसमें बी वाले को चुनते हैं। इसके बाद छियासीवें प्रश्न को देखिए। पूछा गया कि हाल ही में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने स्कूली शिक्षा में अद्वितीय योगदान के लिए कितने शिक्षकों को राष्ट्रीय पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया है? तो ये शिक्षकों की संख्या कितनी है? छियालीस है। इसमें से जो करेक्ट आंसर है वो सी वाले को हम चुनते हैं। इसके बाद 87 को देखिए। इनमें से कौन सा बल अपनी महिला यहाँ आप देख रहे हैं, अपनी महिला ऊँट सवारी दस्ते को तैनात करेगा? ये पहली महिला ऊँट सवारी दस्ता होगा तो ये सशस्त्र सीमा बल ऐसा काम करेगा, महिलाओं को ऊँट सवारी दस्ते के तौर पे संगठित किया जाएगा, केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के द्वारा किया जाएगा, भारतीय सेना करेगी या सीमा सुरक्षा बल करेगा। तो ये ऊँट वाली निगरानी का काम वैसे कौन करता है? ये बीएसएफ का काम होता है। तो अब इसमें महिलाएँ भी शरीक होंगी और इसका जो करेक्ट आंसर है वो इसमें डी वाला हो जाएगा, सीमा सुरक्षा बल। और आगे बढ़ते हैं, अट्ठासीवें के प्रश्न की ओर चलते हैं और इसमें कहा गया कि किस देश ने अपनी एक सड़क का नाम भारतीय संगीतकार ए आर रहमान के नाम पे रख दिया है। तो ये कौन सा देश है? इसमें आप देखिए और बताइए। कनाडा है, कनाडा इसमें जो सी वाला ऑप्शन है उसको हम चुनते हैं। इसके बाद नवासीवें प्रश्न को देखिए, इसमें कहा जा रहा है कि 15 अगस्त 2022 को भारतीय नौसेना ने किस महाद्वीप में अपने जहाजों पर ध्वजारोहण किया? तो ये महाद्वीप का नाम आपको इसमें बताना है। तो इसमें से कोई भी विकल्प सही नहीं है। असल में महाद्वीप के हिसाब से अगर देखें तो 15 अगस्त 2022 की बात है, भारतीय नौसेना ने छह महाद्वीपों में अपने, एक नहीं बल्कि छह महाद्वीपों में अपने जहाजों पर ध्वजारोहण किया। एशिया, अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका और यूरोप। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, इसका जो ई वाला ऑप्शन था वो परफेक्ट था। क्वेश्चन नंबर 90 में आपसे फिर वही स्टेटमेंट देकर पूछा जा रहा है गलत कौन सा है। तो फार्मा क्षेत्र वर्तमान में भारत के यानी देश के सकल घरेलू उत्पाद का लगभग एक दशमलव सात दो फीसदी योगदान देता है। यहाँ आप इसका जो योगदान है उसको देख रहे हैं। सितंबर 2022 में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने लखनऊ में आयोजित स्मार्ट पंचायत राष्ट्रीय कार्यशाला का उद्घाटन किया और कहा गया कि एचडीएफसी बैंक ने मई 2022 में 30 मिनट का एक्सप्रेस कार लोन लॉन्च किया है। सितंबर 2022 में आइटा फोन नाना माडोल, ये ये आप देख रहे हैं, ये आया टाइफून है असल में। ये जो शब्द है ना इसे अलग अलग कर लीजिए। ये सितंबर 2022 में टाइफून आया था, यानी तूफान आया था, इसका नाम था नान माडोल और ये जापान से संबंधित है, जापान में आया था या जापान से इसका संबंध है। तो ये स्टेटमेंट है। इसके बाद ई वाला ऑप्शन पहले की तरह से ही है, तो देखकर बताइए इसमें से कौन सा होगा। और इसका जो करेक्ट आंसर है वो इसमें ई ही होगा, क्योंकि कोई भी कथन गलत नहीं है, अर्थात जितने भी दिए हैं वो सभी सही हैं। इसके बाद 91 को देखिए, क्वेश्चन नंबर 91 में कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किस मंत्रालय ने अक्टूबर 2022 में नेशनल क्रेडिट फ्रेमवर्क के मसौदे का अनावरण किया है। ये कौन सा मंत्रालय है, बस इतना आपको बताना है। कपड़ा मंत्रालय है, कौन सा मंत्रालय? तो नेशनल क्रेडिट फ्रेमवर्क इसका जो अनावरण है वो शिक्षा मंत्रालय के द्वारा, जो कि पहले मानव संसाधन और विकास मंत्रालय कहा जाता था, अभी कहा जाता है मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन, उसके द्वारा किया गया है। क्वेश्चन नंबर 92 को देखिए, विश्व अंतरिक्ष सप्ताह 2022 अंतरिक्ष और टिकाऊपन विषय के साथ कब से कब तक मनाया गया?
इसमें आप देखें तो इसमें रेंज दे रखी है और करेक्ट आंसर इसका चार से लेकर दस अक्टूबर हो जाएगा और इसका जो राइट आंसर है वो इसमें ए वाला होगा। इसके बाद 93 को देखते हैं। हाल ही में विश्व बैंक ने वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए भारत की जीडीपी विकास दर को कितने प्रतिशत रहने का अंदाजा लगाया है? तो ये साढ़े छः फीसदी का अंदाजा है। इसको ध्यान से याद रखिएगा, साढ़े छः छः फीसदी का ये अंदाजा लगाया गया है। इसके बाद 94 को देखते हैं। गृह मंत्रालय ने महापंजीयक और जनगणना आयुक्त के कार्यालय द्वारा कराए गए सर्वेक्षण के हिसाब से देश के किन दो राज्यों में बाल विवाह का प्रतिशत सबसे अधिक बताया है? ये देश के कौन से दो राज्य हैं, जरा देखकर बताइए। और ये झारखंड और पश्चिम बंगाल है, तो इसमें से हम किस विकल्प को चुनेंगे? इसका जो बी वाला ऑप्शन है उसको चुनते हैं। इसके बाद 95 को देखें, 95 में कहा गया कि 16 से लेकर 17 अक्टूबर 2022 पहली राष्ट्रीय कोयला सम्मेलन और प्रदर्शनी ये कहाँ पर आयोजित की गई? तो राजधानी में ही की जाएगी, सीधी बात है, इसमें तो कोई शक नहीं है। इसका जो सी वाला ऑप्शन है उसको चुनते हैं, नई दिल्ली। इसके बाद 96 को देखिए, अक्टूबर 2022 में निम्नलिखित में से किस राज्य में छात्रों को ईमानदारी के गुण का अनुभव करने का अवसर देने के लिए इस मुख्य उद्देश्य के साथ 15 स्कूलों में ईमानदारी की दुकान खोली गई है। अभी ये सुनने में पहली बार आया है, लेकिन ये रोचक पहल है। तो ऐसा कहाँ पे, ये एक सकारात्मक काम है जो कि किस राज्य में हुआ है? तो शिक्षा के क्षेत्र में इतना बड़ा काम पहले तो केरल में ही होगा, तो केरल इसका जो ऑप्शन है उसको हम चुनते हैं। इसके बाद 97 को देखें, इसमें कहा जा रहा है कि अक्टूबर 2022 में उत्तर प्रदेश के किस शहर में पीपीपी मॉडल यानी पब्लिक प्राइवेट प्राइवेट पार्टनरशिप जो है उस मॉडल पर सीएनजी प्लांट लगाने को मंजूरी मिल गई है। ये कौन सा शहर है जरा देखकर बताएं, यूपी का है ये। और इसका जो राइट आंसर है वो इसमें ई वाला चुनना पड़ेगा, उपर्युक्त में से कोई नहीं। असल बात यह है कि उत्तर प्रदेश के तीन शहर, तीन शहर कौन कौन से? लखनऊ, गाजियाबाद और प्रयागराज। यहाँ पे अक्टूबर 2022 में पीपीपी मॉडल जो है उसके आधार पे सीएनजी प्लांट लगाने को मंजूरी दी गई है, तो इसमें से ई वाले ऑप्शन को चुनना ही विवशता है। इसके बाद 98 को देखें, कहा जा रहा है कि अक्टूबर 2022 में कौन सा राज्य हिंदी में मेडिकल की पढ़ाई शुरू करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है। ये कौन सा राज्य है जरा देखकर बताएं। तो ये उत्तर प्रदेश, मध्य और आंध्र दिया है। मध्य प्रदेश ऐसा राज्य बन गया है जो कि मेडिकल की पढ़ाई हिंदी में करवाएगा, जो कि काफ़ी कठिन काम है, क्योंकि साइंटिफिक टर्म जो है उन्हें हिंदी में पढ़ना थोड़ा मुश्किल होगा। इसके बाद 99 को देखें, हाल ही में निम्नलिखित में से कौन सा देश लेमन ग्रास के निर्यात में विश्व का सबसे बड़ा निर्यातक बन गया? ये भारत है, श्रीलंका है, रूस है कि नेपाल है? तो भारत ऐसा काम करने वाला पहला देश बन गया, मैंने सबसे बड़ा निर्यातक बन गया है। तो भारत को आप याद रखेंगे, ए वाला ऑप्शन इसमें से चुनते हैं। और अंतिम प्रश्न को देखते हैं इस टेस्ट की श्रृंखला में। तो हाल ही में किस राज्य में विश्व की सबसे ऊंची शिव प्रतिमा जिसका नाम है विश्वास स्वरूपम, यानी स्टैचू ऑफ बिलीव, विश्वास का स्वरूप, इसका लोकार्पण किस राज्य में किया गया है? तो ये राज्य कौन सा है इसमें देखकर बताएं। राजस्थान है, उत्तराखंड है, मध्य प्रदेश है, बिहार है। ये राजस्थान है, राज्य के हिसाब से राजस्थान है और इसका जो बी वाला ऑप्शन है उसको हम चुनते हैं। आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि यहाँ पर प्रश्नों की जो प्रश्नों की सीरीज़ है वो समाप्त होती है। लेकिन ये सेक्शनल टेस्ट और मॉक टेस्ट आपको लगातार मिलते रहेंगे, हमारे साथ बने रहिए। इस टेस्ट सीरीज़ के लेक्चर में इतना ही, तब तक के लिए नमस्कार।